जी नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल एस एफ क्लासेस में आपका स्वागत है। हम आज Hindi के अध्याय टू से बीस के दांत से तीस वस्तुनिष्ठ प्रश्न लाए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप इस चैनल के माध्यम से बिहार बोर्ड की objective क्वेश्चन की तैयारी अच्छा तरीके से कर सकते हैं। अगर हमारी वीडियो को अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।
क्वेश्चन नंबर वन, बीस के दांत कहानी किस वर्ग के अनेक अंतर्विरोधों को उजागर करती है? ए मध्यम वर्ग, बी उच्च वर्ग, सी निम्न वर्ग, डी दलित वर्ग। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए मध्यम वर्ग। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो है, किनके अनुसार सेनों ने अपने सिद्धांतों को बदल लिया था? ए बेटियों के अनुसार, बी खोखा के अनुसार, सी मदन के अनुसार, डी गिरधर के अनुसार। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी खोखा के अनुसार। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है, ऐसे ही लड़के आगे चलकर गुंडे, चोर, डाकू बनते हैं, यह पंक्ति कहानी के किस पात्र ने कही है? ए सेन साहब की धर्मपत्नी, बी गिरधर लाल, सी सेन साहब, डी सोफर। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सेन साहब। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है, सेन साहब की नई मोटर कार कितने की थी? ए साढ़े आठ हज़ार, बी साढ़े सात हज़ार, सी साढ़े छः हज़ार, डी साढ़े पाँच हज़ार। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी साढ़े सात हज़ार। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सेन साहब की कितनी पुत्रियाँ थी? ए चार, बी पाँच, सी तीन, डी दो। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा पाँच। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः के तरफ। क्वेश्चन नंबर छः है, खोखा किसको कहते हैं? ए किसू को, बी कुसू को, सी कासू को, डी केसो को। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी कासू को। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात है, सेन साहब के पुत्रियों में से एक थी। ए Aarti, B Bharti, C Gayatri, D Bunty. इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए आरती। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ है, सेन साहब खोखा को क्या बनाना चाहते थे? ऑप्शन है ए डॉक्टर, बी शिक्षक, सी अभिनेता, डी इंजीनियर। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी इंजीनियर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ है, मदन एक कासू को कितने दांत तोड़ डाले? ऑप्शन ए है तीन, बी एक, सी दो, डी चार। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी दो। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है, यहाँ पर दोस्तों होगा कौवा। कौवा की जमात में शामिल होने के लिए कौन लग गया? ऑप्शन है ए कबूतर, बी हंस, सी बतख, डी मछली। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी बतख। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पर आंसर हो जाएगा हंस, सॉरी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सेन साहब के मित्र क्या था? ऑप्शन है ए डॉक्टर, बी वकील, सी पत्रकार, डी शिक्षक। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी पत्रकार। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है, नलिन विलोचन शर्मा की माता का क्या नाम था? A Ratnavati Sharma, B Ratna Ratnamati Sharma, B Padmavati Sharma, D Devaki Sharma. इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए रत्नावती शर्मा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मदन के पिता का नाम क्या था? ऑप्शन है ए खुराना, बी श्रीधर लाल, C Banshidhar, D Girdhar Lal. इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी गिरधर लाल। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किससे मोह मोटर की चमक दमक को कोई खतरा नहीं था? ए खोखा से, बी मदन से, सी पड़ोस के बच्चों से, डी सेन साहब की पुत्रियों से। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी सेन साहब की पुत्रियों से। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह है, क्वेश्चन नंबर चौदह बोल दिए सर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सेन साहब की मोटर कार थी। A Streamline Ind, B Maruti, C Indica Streamline, D Dzire motor car. इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए स्ट्रीमल इंड। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सेन साहब की मोटर कार किस रंग की थी? ए नीले रंग की, बी लाल रंग की, सी काले रंग की, डी उजले रंग की। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी काले रंग की। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, नलिन विलोचन शर्मा की स्कूल की पढ़ाई कहाँ से हुई? ए मिलर स्कूल से, C B G D Pataliputra school में, सी पटना हाई स्कूल में, डी पटना कॉलेजिएट स्कूल में। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा D Patna collegiate school में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह है, सेन साहब ने अपने पुत्र को क्या बनाना चाहते थे? ऑप्शन ए है बिजनेसमैन, बी वकील, सी प्रोफेसर, डी डॉक्टर। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, गिरधर लाल किस वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है? ए मध्यम वर्ग, बी उच्च वर्ग, सी निम्न वर्ग, डी निम्न मध्य वर्ग। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी निम्न मध्य वर्ग। इस तो आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस है, बीस के दांत शीर्षक कहानी के किस कहानीकार को कहानीकार कौन है?
A Mohan Rakesh, B Kamleshwar, C Premchandra, D Nalin Vilochan Sharma. इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी नलिन विलोचन शर्मा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 है, कासुम मदन के साथ किस खेल में शरीफ होना चाहता था? ए फुटबॉल के खेल में, बी हॉकी के खेल में, सी बैडमिंटन के खेल में, डी लट्टू के खेल में। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी लट्टू के खेल में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 है, नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कब हुआ था? ए 14 जनवरी 1915, बी 18 फरवरी 1916, सी 22 मार्च 1917, डी 24 अप्रैल 1918। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी अठारह अप्रैल अठारह फरवरी 1916। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23 है, नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? ए गांधी घाट पटना में, बी कृष्णा घाट पटना में, सी बधार घाट पटना में, डी रानीघाट पटना में।
इसमें आपका दोस्तों आंसर हो जाएगा बदर घाट पटना में, बदर घाट पटना में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 है, नलिन विलोचन शर्मा के पिता का क्या नाम था? A Pandit Ramavatar Sharma, B Pandit Krishna Avatar Sharma, C Pandit Mrityunjay Sharma, D Pandit Dashavar Dashavatar Sharma. इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए पंडित रामा अवतार शर्मा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 25 है, लड़कियां क्या है? कठपुतलियां है, इसे इस बात पर किसको गर्व है? ए भाई बहन को, बी चाचा चाची को, सी मामा मामी को, डी माता पिता को। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी माता पिता को। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 है, सेन साहब ने इसे किसे खूब फटकार लगाई? ए गिरधर लाल को, बी खोखा को, सी मदन को, डी शेफाली को। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा गिरधर लाल को। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 है, नलिन विलोचन शर्मा की मृत्यु कब हुई?
ए बारह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ, बी चौदह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ, सी सोलह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ, डी अठारह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए बारह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, लोग सेन साहब को उनके बच्चों के लिए कौन सा विद्यालय उपयुक्त बताते हैं? A Sant Joseph, B kindergarten school, C Sant John, D Loyola school. इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी किंडरगार्टन स्कूल। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, गिरधर लाल किस किसकी फैक्ट्री में किरानी था? ए मुखर्जी साहब की फैक्ट्री में, बी सेन साहब की फैक्ट्री में, सी पत्रकार महोदय की फैक्ट्री में, डी सेन साहब की फैक्ट्री में। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी सेन साहब की फैक्ट्री में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीस है, सेना ने अपने सिद्धांतों को क्यों बदल लिया था? ए समय की मांग के अनुसार, बी अपने पुत्रियों के स्वभाव के अनुसार, सी खोखा के दुर्ललित स्वभाव के अनुसार, डी अपने उद्योग धंधों के विकास के अनुसार। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी खोखा के दुर्ललित स्वभाव के अनुसार। अब जय हिंद दोस्तों,
जय भारत। यदि यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करें।